HIV का वाइरस मनुष्य में को और कैसे आया? 19 सदी में मध्य आफरिका में जब इंसान खौरा के लिए चिंपांजी का सिकार कर रहे थे तब चिंपांजी के अंदर पाया जाने वाला वाइरस HIV वक्ते साथ ओ HIV रुपांतरित हो गया और इस तरह से HIV का वाइरस मनुष्य के अंदर पाया जाने में दुनिया का सबसे पहले HIV का डिटेक्शन्स अबरिका में 1981 में हुआ था और भारत का सबसे पहला HIV का केस 1987 में पाया गया था